हाय फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो ये हम शाम के टाइम अपने garden में आ गए हैं। ये हमारा बैगन का पौधा है और ये बैगन का पौधा जो है, अब इसने फल देना शुरू हो गया है। हर पौधे में एक दो फल लग गए हैं बैगन के। काफ़ी छोटा पौधा तब भी इसमें फल आना शुरू हो गया है। काफ़ी अच्छा पौधा तैयार हुआ बैगन का। ये हमारी तुलसी का पौधा है। ये गुड़हल का पौधा देखिए कितने खूबसूरत फूल खिले हैं, अब भी हरे भरे हैं। शाम का टाइम हो गया तब भी। हम आगे चलेंगे, आपको आज हम पालक की बीज लगाएँगे, पालक उगाएँगे। तो आज हम अपने garden में बीज लगाते हुए आपको दिखाएँगे। ये हमारा, हम इसमें बैगन की सीड लगाएँगे। आज इसकी सफ़ाई करेंगे इस पॉट की। ये खाली पड़ा था, इसमें कुछ था नहीं। एक दो पौधे हैं, उसको हम हटा देंगे। इसकी सफ़ाई कर लेंगे। इसमें जो सूखी पत्तियाँ हैं उसको हटा देंगे और घास फूस है वो भी हटाएँगे। पूरी तरह से इसकी सफ़ाई करेंगे और गुड़ाई करेंगे। क्योंकि अगर इसकी घा, इसकी घास नहीं निकाले जाएँगे तो इस, इसकी घास जो है बाद में फिर से नई नई हो जाएगी और पालक को ठीक से होने नहीं देगी। तो इसमें जितने भी घास हैं हम उसको सबको साफ़ करेंगे एक एक पॉट को। इसकी मिट्टी काफ़ी भुरभुरी होनी चाहिए। इसमें कंकड़ पत्थर ना ना रहे तो ज़्यादा अच्छा है, तभी आपके, आपका पालक अच्छी तरह ग्रो करेगा। ये काफ़ी दिनों से खाली पड़ा था। ये देखिए हमने ये इस पॉट की सफ़ाई कर ली है, गुड़ाई भी कर दिए हैं। अब इस इस पॉट को साफ़ कर रहे हैं। ये तीनों पॉट जो हैं हमारे रेडी हो गए हैं बीज लगाने के लिए। इसकी मिट्टियों को हम तोड़ देंगे, जो छोटे छोटे टुकड़े हैं मिट्टी के। इसकी मिट्टी काफ़ी मुलायम हो गई है। बीज लगाने के लिए ये पॉट तैयार हो गया है। ये देखिए, अक्टूबर के महीने में अगर आप पालक की सीड को लगा देंगे तो आपको दिसंबर तक पूरा सब्ज़ी मतलब पालक की तैयार मिलेगी। या ये मान लीजिए कि नवंबर के बीच में आपको पालक तैयार हो जाएगा। अब इसमें हम पालक की सीड को डाल देंगे। ऐसे थोड़ा थोड़ा करके हम हाथ से डाल देंगे। ये देखिए हमारी पालक की बीज है।
अब हमारा ये जो है तीनों पॉट तैयार हो गया है। हमने इसमें बीज भी लगा दिया है। अब एक बार फिर से हम इसको मिट्टी को पालक के जितने भी बीज डालें उसके ऊपर ऊपर कर देंगे ताकि पालक अच्छे से ग्रो हो जाए। कोई भी बीज इसका ख़राब ना जाए इसमें। अगर आप ऐसे ही पालक लगाएँगे तो पक्का आपका सारे पालक के जितने भी बीज आप डाले हैं सारे उग जाएँगे। और हमेशा आप बीज शाम के ही टाइम लगाइए, क्योंकि अगर आप सुबह लगाएँगे तो दोपहर की धूप की वजह से वो बीज जो आप लगाए हैं वो देर से होगा, हो सकता है वो सूख भी सकता है। तो कोई भी बीज या पौधा लगाइए तो आप शाम के ही टाइम लगाएँगे तो ज़्यादा अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा। हमारी वीडियो आपको कैसी लगी है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, हमारे चैनल का सपोर्ट करिए ताकि मेरा भी चैनल आगे बढ़े, क्योंकि बिना आप सबके सपोर्ट से हमारा चैनल आगे नहीं बढ़ेगा। ये भी हमारा देखिए हमने ग्रो बैग बनाया है। घर में जो ख़राब बोरियां होती हैं उससे हमने ग्रो बैग बनाया है। इसमें भी हम पालक की सीड जो बची हैं उसको लगाएंगे। थोड़ी सी बीज बच गए थे तो ये सारे जो है हमारे, ये देखिए मिर्ची का पौधा है, इसमें हम सीड डाले थे, हो गई है। छोटे छोटे मिर्ची के पौधे हुए हैं, ये भी हमने सीड से उगाया है। इसमें हम सीड लगा चुके हैं। ये सब हमने खुद ही बनाया है, खाली बेकार बोरियों से हमने ग्रो बैग बनाया है। अब इसमें हम कोई पौधा लगाएंगे, जितने खाली ग्रो बैग हैं सब में पौधा लगाएंगे। ये हमारा मिर्ची का पौधा है। नेक्स्ट वीडियो में फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए बाय बाय।